जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल संदीप मैथ्स में। आज हम लोग एसएससी jssc CGL 2023 के लिए मैथमेटिक्स के एडवांस मैथ के पोर्शन का मेंसुरेशन जो चैप्टर है उसका कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन क्या है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है, लगभग लगभग सारे एग्जाम में पूछता है। यहाँ पे कह क्या रहा है, कह रहा है दो संख्याओं का आयतन, दो शंकुओं का आयतन तीन दो के अनुपात में है और इनकी त्रिज्याओं का अनुपात तीन चार के अनुपात में है, तो उनकी ऊंचाई का अनुपात आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है ना। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सबसे पहला बात तो आपको पता होना चाहिए कि वॉल्यूम, वॉल्यूम यानी कि आयतन, शंकु का आयतन क्या होता है, तो वो होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये होता है शंकु का आयतन। चूंकि यहाँ पर हम लोगों को दो को शंकु दिया हुआ तो हम लोग क्या ले लेंगे, we one बट्टा we to ले लेंगे। क्यों ऐसा लेंगे, क्योंकि यहाँ पर अनुपात बोल रहा है, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा, एक बट्टा तीन पाई, यहाँ पर हम लिख देंगे आर वन का स्क्वायर गुना एच वन का, सॉरी एच वन, ठीक है, और नीचे में भी वही लिखना होगा सेम, एक बट्टा तीन पाई are to का स्क्वायर गुना एच टू, ये किसके इक्वल है, तो देखिए आप यहाँ पर दिया हुआ है तीन बट्टा दो, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए तीन बट्टा दो। आपको निकालना क्या है यहाँ पर, तो आपको यहाँ निकालना है ऊंचाई का अनुपात, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा है ना, तो उनकी ऊंचाई का अनुपात क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर वन अपॉन थ्री से one upon three cancel, pi से पाई कैंसिल हो गया, अब तो कुछ कैंसिल होगा नहीं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, त्रिज्या आर वन को हम लोग तीन ले लेंगे और are to को हम लोग कितना ले लेंगे, चार ले लेंगे। यहाँ पर आर वन का स्क्वायर है तो क्या करना होगा हमको, तीन का स्क्वायर करना होगा तो क्या होगा, नौ होगा, साथ में क्या आएगा यहाँ पर एच वन आएगा। उसी तरह से यहाँ are to है और आर टी के बदले क्या दिया हुआ है, चार दिया हुआ, तो चार का स्क्वायर कितना होगा, सोलह होगा, और साथ में क्या हो जाएगा, एच टू हो जाएगा, बराबर कितना, तीन बट्टा दो। हमको क्या करना है, एच वन बट्टा एच टू निकालना है, तो नौ और सोलह को उधर भेज देंगे, ठीक है ना। जब आप नौ और सोलह को उधर भेज दीजिएगा तो देखिए क्या होगा, सोलह आ जाएगा नीचे, सॉरी नौ आ जाएगा नीचे, सोलह चला जाएगा ऊपर। इसको आप काट लीजिए, तीन तिया नौ और ये दो अठी सोलह, क्या आया आठ बट्टा तीन, क्या आया आठ बट्टा तीन, या इसी को हम लोग रेशियो में क्या लिखेंगे, आठ अनुपात तीन लिखेंगे, जो देखिए ऑप्शन नंबर वन में गिवन है, ठीक है ना। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करेंगे। आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन में। क्या कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है एक गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तेरह सौ छियासी है, इस गोले का आयतन ज्ञात कीजिए। अब इसका क्या बताना है आप लोगों को, आयतन बताना है। तो सबसे पहले हमको क्या पता करना होगा, यहाँ पर हमको आर पता करना होगा, ठीक है ना। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, चार पाई आर स्क्वायर बराबर यहाँ कितना दिया हुआ तेरह सौ छियासी। आप यहाँ पर वैल्यू को बैठा दीजिए, चार यहाँ पर आपका आएगा बाईस बटा सात गुना यहाँ पर सॉरी are का स्क्वायर, और ये हो गया हमारा तेरह सौ छियासी। इसको आप काटिए, देखिए ये ग्यारह से जरूर कटेगा, ठीक है ना। ग्यारह दुना का बाईस और ये कटेगा ग्यारह का में ग्यारह, ग्यारह दुना का बाईस और ग्यारह छक छियासठ, ठीक है ना। अब इस दो से इसको आप काट सकते हैं, दो छक बारह और दो तिया छह, यहां तक ठीक है। <clears throat> अब क्या कीजिए ना, आर स्क्वायर को यही ले दीजिए, ठीक है ना।
सिक्सटी थ्री यहाँ चला गया, सात बट्टा में उधर जाए तो गुना में हो जाएगा, और यहाँ पर चार गुना में तो बट्टा में आ जाएगा। अब इसको आप तोड़िए, देखिए यहाँ पर स्क्वायर है तो जरूर यहाँ पर पेयर बनना चाहिए, ठीक है ना। अगर आप इसको तोड़िएगा तो इसको क्या लिखिएगा, सात नवा तिरसठ, तिरसठ को क्या लिखेंगे, सात नवा तिरसठ, और नौ को फिर तोड़ेंगे तीन गुना तीन, यानी कि तिरसठ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन गुना तीन गुना सात, फिर ये सात हो गया हमारा, और नीचे में कितना चार है तो क्या लिखेंगे दो गुना, तो आप देख लीजिए यहाँ पर दो का जोड़ा लग रहा है, सात का जोड़ा लग रहा है और दो का जोड़ा लग रहा है, ठीक है ना। तीन का जोड़ा, सात का जोड़ा और दो का जोड़ा, यानी कि आर का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीन गुना सात इक्कीस बट्टा में दो, ये हमारा आर निकल गया। हमको निकालना क्या है, हमको यहाँ पर गोले का आयतन बताना, ठीक है ना। तो गोले का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, तो चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, हम लोगों को पता है चार पाई आर स्क्वायर का वैल्यू पता है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर चार पाई आर स्क्वायर लिख दीजिए, और क्या बच जाएगा आर, और ये बच जाएगा तीन। ये चीज समझ में आप लोगों को आया या नहीं आया? देखिए एग्जाम में अगर समय बचाना है तो इस तरीके से बनाना होगा, नहीं तो आप सिंपली यहाँ पर आर का वैल्यू बैठा दीजिए, कैलकुलेशन कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए फोर पाई आर स्क्वायर का वैल्यू कितना है वहाँ पर तेरह सौ छियासी है, कितना है तेरह सौ छियासी है, गुना आर का वैल्यू कितना है, तो आर का वैल्यू यहाँ पर निकला इक्कीस बट्टा में कितना है यहाँ पर तीन। देखिए आर का वैल्यू इक्कीस नहीं इक्कीस बटा दो है, तो यहाँ पर दो लिखना होगा। अब देखिए कटेगा ये तीन से तीन सत्ते इक्कीस कट गया, दो से देखिए ये कट जाएगा, दो छह बारह बचा एक, दो नौ अट्ठारह बच फिर दो तीन छह। अब ध्यान दीजिए सात को अगर तीन से गुना करें तो सात या इक्कीस, इकाई अंक क्या आएगा एक आएगा। आप देख लीजिए ऑप्शन में यहाँ पर केवल तीन में इकाई अंक एक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहता है चौदह सेंटीमीटर ऊंचाई, चौदह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले लंब वृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल एक सौ दस है, ठीक है। चौदह सेंटीमीटर ऊंचाई लंब वृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, तो बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच, जो यहां पर दिया हुआ है एक सौ दस, ठीक है ना। बेलन का आधार का व्यास, यानी कि अगर हमको त्रिज्या मिल जाए उसका हम दुगना कर देंगे तो हमको आधार का व्यास मिल जाएगा। तो दो लिखिए, पाई के जगह पर बाईस बट्टा सात लिखिए, आर हम लोगों को पता है नहीं, एच का वैल्यू चौदह दिया हुआ है, बराबर कितना एक सौ दस। तो इस कटेगा सात से सात दुना का चौदह कटेगा, फिर ग्यारह दुना का बाईस और ये ग्यारह दहाई के एक सौ दस, फिर देखिए दो से कट जाएगा ये पांच बार में, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या हो गया हमारा दो दुना का चार, ठीक है, पांच इधर है, दो दुना का चार को उधर भेज देंगे क्या आएगा बट्टा में आ जाएगा। लेकिन हमको निकालना क्या है, व्यास निकालना। तो व्यास निकालने के लिए क्या चाहिए हमको, दो आर चाहिए, ठीक है। व्यास जो होता है वो कितने के बराबर होता है, दो आर के बराबर होता है। तो दो से यहां गुना कर दीजिए, दो से यहां गुना कर दीजिए, तो दो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा दस बट्टा चार, सॉरी दस बट्टा चार। अब दस बट्टा चार का मतलब कितना पांच बट्टा दो, और पांच बट्टा दो का मतलब कितना ढाई, यानी कि दो दशमलव पांच हमारा आंसर होगा, जो ऑप्शन नंबर टू में गिवन है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्या है क्वेश्चन नंबर फोर में, कहता है एक शंकु की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है और इसकी तिर्यक ऊंचाई सोलह सेंटीमीटर है, इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देख लीजिए आर का वैल्यू दिया हुआ है पांच, ठीक है ना, तिर्यक ऊंचाई को हम लोग एल कहते हैं, एल दिया हुआ यहाँ पर सोलह, और शंकु का वक्र कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, सॉरी शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है pi R L plus R, ठीक है ना। शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है pi R L plus R. यहां पर आप सारा वैल्यू बैठा दीजिए, पाई का वैल्यू बाईस बट्टा सात, आर का वैल्यू पांच और एल प्लस आर, तो एल यहाँ पर आपका सोलह है और आर आपका यहाँ पर पांच है, तो सोलह पांच इक्कीस यहाँ पर हो जाएगा। देख कट जाएगा सात तिया इक्कीस, अब हमारा क्या हो गया बाईस गुना पांच गुना तीन, ठीक है। अब गुना कर दीजिए इसको, तो पांच तिया पंद्रह और पंद्रह दूना तीस का शून्य बचा तीन, पंद्रह दूना का तीस और तीन तैतीस, कितना आया तीन सौ तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, जो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर में गिवन है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव में, कहता है यदि किसी घन के सबसे लंबे विकर्ण का माप अंडर रूट चार सौ बत्तीस है तो इसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो ध्यान रखिएगा किसी भी घन का, किसी भी घन का सबसे लंबा विकर्ण का फॉर्मूला होता है रूट थ्री ए, ये आप लोगों को याद रखना होगा। किसी भी घन का सबसे लंबा भुजा का माप होता है या सबसे लंबा विकर्ण का माप होता है रूट थ्री ए, जो यहां पर दिया हुआ है अंडर रूट चार सौ बत्तीस। अब देखिए यहाँ चूंकि रूट में तीन है, आप इसको रूट तीन से भागा दे दीजिए, ठीक है ना। तो ये रूट तीन ए रहने दीजिए, इसको तीन से अगर आप भागा देंगे, मतलब भागा दीजिएगा चार सौ बत्तीस को अगर तीन से आप भागा दीजिएगा तो देखिए क्या आता है, ठीक है। तीन से भागा देंगे तो तीन एकम तीन बचा एक और तीन, तीन चौके बारह और फिर तीन चौके बारह कितना आएगा एक सौ चौवालीस आएगा। यानी कि चार सौ बत्तीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन गुना एक सौ चौवालीस लिख सकते हैं। अब एक सौ चौवालीस क्या होता है, बारह का स्क्वायर होता है, तो ये रूट से बाहर आ जाएगा, यानी कि रूट तीन ए बराबर बारह रूट तीन हो जाएगा, तो रूट तीन से रूट तीन हमारा कैंसिल हो जाएगा, ए का वैल्यू कितना आ जाएगा बारह आ जाएगा। तो हमको निकालना क्या है आयतन। तो ध्यान रखिएगा अगर आपको घन का आयतन निकालना है तो सिंपली क्या करते हैं, भुजा का क्यूब कर देते हैं, यानी कि भुजा को तीन बार गुणा कर देते हैं। तो बारह को अगर आप तीन बार गुणा कीजिएगा तो देखिए बारह का स्क्वायर आपको पता है कितना एक सौ चौवालीस होता है, फिर से इसको बारह से गुना करना तो बारह चौक अड़तालीस का आठ बचा चार, फिर बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और चार कितना होगा बावन, बावन का दो बचा पांच, बारह कम बारह पांच सत्रह, सत्रह सौ अट्ठाईस होता है हमारा बारह का क्यूब। अगर आपको क्यूब याद है तो डायरेक्ट आंसर लगाइए, नहीं तो फिर मल्टीप्लाई करके आंसर लगा सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर टू सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये था एडवांस मैथमेटिक्स का मेंसुरेशन का पोर्शन, ठीक है ना। अगले वीडियो में मैं किसी और टॉपिक का वीडियो, मतलब किसी और टॉपिक का क्वेश्चंस लेकर के आऊंगा जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप अपने, आ, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और अगर वीडियो सॉरी अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।